आप सभी को मेरा नमस्कार। आपका एक बार फिर से स्वागत है Maa Ki Rasoi में। तो आज हम बनाएँगे चना दाल और पालक की सब्ज़ी, जो कि बहुत ही हेल्दी होती है और खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट होती है। तो इसके लिए हमने एक कटोरी चना दाल ली है। तो चना दाल को करीब मैंने आधा घंटे पहले भिगो करके रख दिया था। तो इसको हम कुकर में डाल देंगे और जिस कटोरी से हमने चना दाल ली थी उसी कटोरी से हम दो कटोरी पानी लेंगे। तो दाल हमें, दाल का पानी हमें डबल लेना है। अगर एक कटोरी दाल है तो दो कटोरी पानी लेंगे। और पालक को हमने काट लिया है, अच्छी तरह से धो लिया है। तो इसके अंदर हम पालक भी डाल देंगे। तो पानी इसमें हम थोड़ा कम डाल रहे हैं दाल में, क्योंकि जो पालक है वो भी पानी छोड़ेगा, तो इससे दाल पतली हो जाएगी। तो इसलिए इसका डबल ही पानी डालेंगे। इसके बाद इसमें एक कटा हुआ टमाटर डालेंगे, कटी हुई प्याज डालेंगे और इस तरह ये सब्ज़ी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है और बनती भी बड़ी आसानी से है। तो इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे और स्वाद अनुसार इसमें हम नमक डालेंगे और सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। तो देखिए अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है इन्हें। तो मिक्स करने के बाद कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे। तो ढक्कन बंद करने के बाद इसमें एक सीटी आने का इंतज़ार करेंगे। जब एक सीटी आ जाएगी तो लो फ्लेम पर हम इसे चार से मिनट, चार से पाँच मिनट तक और पकाएँगे, क्योंकि जो चना दाल है वो थोड़ा देर में पकती है। तो अभी एक सीटी आ गई है। अभी चार से पाँच मिनट इसे लो फ्लेम पर और रखेंगे। तो अभी देखिए चार से पाँच मिनट हो गए हैं। तो गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे और सीटी निकलने का इंतज़ार करेंगे। तो अभी जो सीटी है हमारी वो भी निकल गई है। तो अभी हम दाल को देख लेते हैं। तो देखिए दाल अच्छी तरह से गल गई है और दाल और पालक अच्छी तरह से मिक्स हो गए हैं। तो इसके बाद हम तड़के की तैयारी करेंगे। तो इसके लिए आप जिस भी बर्तन में तड़का लगाना चाहते हैं गैस पर रखेंगे और उसके अंदर ऑयल डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने सरसों का ऑयल इस्तेमाल किया, आप जो भी ऑयल इस्तेमाल करते हैं वो ले सकते हैं। तो ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे। तो ऑयल गर्म हो गया है हमारा। तो इसके अंदर हम हींग और जीरा डालेंगे, कद्दूकस किया हुआ अदरक डालेंगे, बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डालेंगे और प्याज डालेंगे और अच्छी तरह से सुनहरा होने तक प्याज को भूनेंगे।
तो देखिए, जो प्याज है हमारी, वो भी भुन गई है। तो इसके बाद इसमें हम धनिया पाउडर डालेंगे, लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और कलर के लिए इसमें एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। तो जो कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर होता है वो तीखा नहीं होता है, बस उससे कलर अच्छा आता है और गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। तो देखिए तड़का जो है हमारा तैयार है, तो वो हम दाल के अंदर डाल देंगे। तो देखिए इस तरह हमारी चना दाल और पालक की सब्ज़ी बन करके तैयार हो गई है। तो अगर आप लोगों को रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और आगे फिर मिलेंगे ऐसी ही किसी स्वादिष्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए मेरा नमस्कार।